श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। आशा करता हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे और अच्छे होंगे। दोस्तों, जो अपनी जिंदगी से परेशान हो गए हो, तंग आ गए हो, कस्टमय जीवन जी रहे हो, बहुत दुखी हो, किसी भी कार्य में उनको सफलता नहीं मिल पा रही है, जीवन में हमेशा दुख मिला है, कांटे ही मिले हैं, तो देव अधिदेव महादेव कहते हैं कि ये तीन दिन, तीन घड़ी, तीन तिथियां, तीन बार, तीन नक्षत्र, जिसमें भोलेनाथ शूल धारण करते हैं। जो धतूरा होता है उसके साथ में बाबा शूल धारण करते हैं और उस तीन समय जो शूल शंकर भगवान को समर्पित करता है उसके जीवन से उस सारे शूल हटा देते हैं, सारे दुख दूर कर देते हैं। वह तीन दिन जो है स्कंद पुराण में लिखा हुआ है। तो पूज्य गुरु जी की कथा से ही सुनकर मैं आपको बेहतर तरीके से बताने वाला हूँ, इसलिए आपसे निवेदन है वीडियो को ध्यान से सुने और अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें और कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखें। अगर हमारी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो आइए जानते हैं वह तीन दिन तीन समय कौन सा है। तो सबसे पहला बैसाख महीने की प्रदोष। बैसाख महीने की प्रदोष में किसी भी प्रदोष के दिन प्रदोष काल में यानी कि शाम के समय जब सूर्य डूबा ही हो उसके तुरंत बाद भोलेनाथ को बेलपत्री के वृक्ष के सात कांटे शिवलिंग पर चढ़ा देते हैं तो आपकी जिंदगी में जो भी अड़चन आ रही है वह समाप्त हो जाती है। किसी भी व्यापार, नौकरी, दुकान या बिजनेस में उतर रहे हैं उसमें तरक्की जरूर मिलेगी, हार नहीं होगी, तरक्की होने से कोई नहीं रोक सकता। दूसरा, शिवरात्रि के मध्याह्न का समय। दोस्तों, जो बड़ी शिवरात्रि होती है यानी कि माघ की जो बड़ी शिवरात्रि आती है उसमें मध्याह्न के समय यानी कि दोपहर के ठीक बारह बजे, चाहे वह शिवरात्रि किसी भी दिन पड़े, जिस भी दिन शिवरात्रि रहे उस समय पर धतूरा और बेलपत्री वृक्ष के कांटे के साथ शिवलिंग पर समर्पित कर देते हैं तो जो लोग नशा करने वाले होते हैं, शराब पीने वाले होते हैं, गलत मार्ग पर चलने वाले होते हैं या किसी स्त्री के चक्कर में पड़ गए हो, गलत रास्ते पर चला गया हो, तो शिवरात्रि के मध्याह्न के समय किया गया यह उपाय किसी चमत्कार से कम नहीं होते हैं। तीसरा जो है श्रावण के महीने में। देखिए, सावन के महीने में जो भी दूसरा सोमवार आ जाए यानी कि दूसरा जो सोमवार पड़ जाता है, श्रावण महीने में जो दूसरा सोमवार आता है उस दूसरे सोमवार को रात्रि के समय यानी कि घड़ी के हिसाब से देखा जाए तो लगभग दस बजे से बारह बजे के बीच में उस समय एक धतूरा आप ले लीजिए और उसके साथ में भगवान शिव को शूल समर्पित कर दें। यह जो होता है घर की बाधाओं को, तकलीफ को, दुकान व्यवसाय को, नौकरी सर्विस के लिए, किसी सरकारी नौकरी के एग्जाम के लिए बैठे हैं पर आपको सफलता नहीं मिल पा रही है, ये तीन बार शंकर भगवान को बेलपत्री वृक्ष के शूल समर्पित होते हैं और उसका फल आपको जरूर प्राप्त होता है। यह तीन बार तीन समय और तीन नक्षत्र आपके जीवन को सुख की अनुभूति कराते हैं। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।